स्वागत है अब सभी का इस नई वीडियो पे दोस्त इस वीडियो पे हम बात करने वाले हैं प्रतन किरा सिनमा की तरब से और मन्यू सिनमा की तरब से जो अपडेट आया है कल की ट्यूए 9880 मुवी का नौर्थ आमेरिका रिलीस को ले करेंगे उसके उपर चर्चा करेंगे औ कल की 9880 मुवी का उसके उपर तौर्फ चर्चा करेंगे आज की डेट में काफी सरे पोटल में काफी सरे जगाओं पर इस बात के उपर डिसकरशन चल रही है और मेरे पास भी काफी सरे कंपलेंट भी आया है तो इसके उपर डिसकरशन करेंगे वीडियो के एन तक तो सुभे ही मुझे अपडेट देखने को मिला था जिसको उपर में वीडियो भी बना रहा था कि काफी सारे लोकेशन में फिल्म को इस बार रिलीश करने जा रहे हैं यह लोग बोला जा रहा है कि तीन हजार से भी ज्यादा लोकेशन में कल की 2880 मुवी का रिलीश होगा नौर्थ आमेरिका में बहुत बड़ी लाज्ट नंबर होती है यह एक्चुली में एवेंजर जीसा फिल्म अवतार जीसा फिल्म को इस तरह का लोकेशन मिलता है बाकी सारे फिल्मों को नहीं मिलता है तो यह अगर हो गया तो बहुत बड़ी चीज होगी तो मन्यों सिनमा की तरफ से भी अपड़ेट आया है नौर्थ आमेरिका रिलीश को लेकर के जहां पर प्रतंगिरा सिनमा और एक रियेशन का में प्रतंगिरा सिनमा की तरफ से भी यह अपड़ेट आया है कि प्रतंगिर सेप्टेμamation को बहुँ कि भुलपिल नहीं हो पाया है लेकिन इस बार जो है सिर्पस्ठी प्रथनगेरा सिनेमा नहीं है एक क्रिसम भी जुड़ा हुआ है तो 3000 से ज्यादा तक कि भी Libra का वे ठू Account की जो और अफट हमें सुनने को मिला है साइद वो पूरा हो सकता है क्योंकि दो-दो बेनर इस बार जुड़ा हुआ है बस location का official update आ जाए तो भाई उसे मिल जाएगी देखते हैं 3000 से ज़्यादा हो ना हो पर 2000 से ज़्यादा तो हो जाए Salar की तरह तो कमाल हो जाएगा क्योंकि Salar का 1000 भी नहीं हुआ था साइद 1000 के अंदर था location में और फिर भी 31 मिलियन डॉलर तरक का collection हुआ था day one ऐसा कुछ था मतलब जो की Hollywood movie को भी मात दिया था तो कलकी 298 movie में अगर बुछ तरह का जमतकार हमें देखने को मिल जाए ज्यादा से ज्यादा location में फिल्म को रिलीज किया जाए 3000 से ज्यादा जो बोला जा रहा है उत्रा ना होने से भी अगर 2500 से भी ज्यादा 2000 से भी ज्यादा हो जाती है तो कलकी 298 movie का जो collection होने वाली है North American मेरे भाई बहुत ही जड़ा जबदस्तों का रहा है इस बार दीख रहा है क्योंकि इस बार ऐसा कुछ competition नहीं है कोई बड़ी movie नहीं है हलिवड में है फिल्म है पर इतनी बड़ी movie नहीं है जो कि सभी का जो इंतिजार है तो ऐसा कुछ नहीं है उके तो उम्मीद हम कर सकते है बस location का official update आ जाएगा तभी मज़ा आएगा दो-दो banner है तो feel हो रहा है मतलब feelings आ रही है believe हो रहा है कि हो भी सकता है ज़्यादा से ज़्यादा location मिल भी सकता है देखते हैं क्या हो रहा है आगे लेकिन Manio Cinema की तरफ से और प्रतन केरा Cinema की तरफ से जो excitement और जो मतलब डालिंग प्रवास को लेकर कि जो celebration देखने को मिला है आज की date में और 30 मिलिट बाकी है और एक गंटा बाकी है कल से ये चल रहा है मेरे भाई तो इस तरह का celebration जब देखने को मिलता है तो crazy पता चलता है तो भाई इस तरह का crazy तो है जो की जबर्दस्त करेगा और सलार मुवी अल्रेडी ये सब कुछ कर चुका है तो कल की 298 80 मुवी के लिए एक बहुत बड़ी प्लस पॉइंट है अब यहां बात करते है दिपिका पादुगुन के बारे में जो की सब के सब जुमनेल लेगे सब के सब ये टीजर को ले करके celebrate कर रहे है लेकिन कल की 298 80 मुवी में दिपिका पादुगुन को इतना बड़ा रोल मिला है लेकिन फिर भी वो क्यों प्रमोशन नहीं कर रही है इतनी देर क्यों पोस्ट करती है और कुछ-कुछ पोस्टर को तो वो पोस्ट ही नहीं करी है अपनी जो बाकी सारे फिल्में होती है वो सारे फिल्मों को लेकर कि तो बहुत ही ज़्यादा एक्टिव रहती है लेकिन इसके साथ क्यों नहीं तो इससे लेकर कि आप चर्चा बनी हुए है आज के डेट में, गाइस मैं आपको बताना चाहूंगा, एक्चलि बाहुबली 2 के बाद डालिंग प्रभास और मतलब डालिंग प्रभास वार्सेस बल्यूट ये एक चला है मेरे वाई, बल्यूट वार्सेस प्रभास जो है वो चला है, आप लोगों को पता है, जब कल की 298-80 मुवी के बारे में हमें अपडेट देखने को मिलता है कि दिसा पटानी, अमिता वर्चन सर और देपीका बादुगों जैसे एक्टर, एक्ट्रेस आगर के कल की 298-80 मुवी के स्टार कास्ट में सामिल है और बहुत ही बल्यूट का फिल्म है, यह अच्छा नहीं होगा, कुछ ऐसा, बात में लोग अच्छी तरह से जानने लगे कि यह साउथ की फिल्म है, वो लोग आ रहे हैं, और वो एक्टर, एक्टर को लेकर के लोग खुश भी नहीं थे, लेकिन अभी सोड़ा सा पासा बदल चुका है, लेकिन दिपिका पादुगून को लेकर के वही सेम ओल सॉंग अभी भी गाया जा रहा है, बल्यूट, बल्यूट, बल्यूट के साथ, ओके, तो गाइस मैं आपको बताना चाहूंगा, दिसा पतानियार अमिता वचन सर जो है, एक्टिफली फिल्म का प्रमोशन कर रहे हैं, मतलब अमिता वचन सर तो हाली में एक इंट्रूमे में नागस्विन जी का बहुत सारा बुताबित तारीब कर रहे थे, वो इस तरह का फिल्म बना रहे हैं, जिसके लिए मैं बहुत ही जदा एक्साइड़ हूँ, जब आउटपूट आएगा, तभी हमें पता चलेगा कि हमने क्या बनाया है, तो इसलिए मैं बहुत ही जदा एक्साइड़ हूँ, जब मैं ये बुझी भहरवा का टीजर देखता हूँ, जब कोई आउटपूट देखता हूँ, तो मैं भी एक ओडियन्स की तरह बहुत जाता हूँ, कि भाई मैं इस तरह का एक फिल्म में काम के आऊ, इस तरह का एक फिल्म आ रही है, कुछ इस तरह का उनका स्टेटमेंट सुनने को मिलता है, नाया गस्मिन जी को बहुत ज़्यादा तारीब करते हैं, कहते हैं कि इसा कोई डिरेक्टर कैसे सोच सकता है, इतना सोच, मतलब उनकी सोच, उनकी थिंकिंग, उनकी वीजन को लेकर बहुत ज़्यादा तारीब करते हैं, और हमेशा हर जगा पे अपनी सोचल मेडिया हैंडेल पे हो गया, अपनी इंच्रूप पर हो गया, हर जगा पे वो कल की 288 मूवी का हमेशा प्रमोशन करते हैं, दिसा बहुत सारा कमेंट आता है, कुछ भाई लोग तो ऐसे भी कमेंट करते हैं, आप लोग सुनोगे, हसोगे, कि दिपिका पादुगुन को प्रपर पैसा नहीं मिलाएगा, इसी बज़र से वो प्रमोशन नहीं करती है, या फिर वो अपनी followers को अपनी fans लोगों के साथ मतलब share करना नहीं चाहती कि वो कल्की 2880 movie में काम कर रही है वो खुस नहीं है किया कोई इस तरह की बिवाते होती है तो पता नहीं है क्या हो रहा है तो देखते हैं क्या कुछ तो प्रब्लेम होगा या दिपिका पादुगून का जो की हर बार ऐसे कर रहे हैं मतलब अभी फिल्म रिलीश होने के कगार पर आचुका है एक महीना रहता है लगबग ओके एक महीना बस एक महीना से थोड़ा जादा है तो इतना नज़तिक आ चुका है फिल्म और इतनी बड़ी फिल्म है इतना बड़ा किर्दार उसे मिल रही है फिर भी वो कुछ नहीं कर रही है तो पता नहीं क्या है प्रोब्लेम देखते हैं तो उसमें क्या हो गया अब उसका जो फलोवर्स है ना उसकी जो फैंस लोग है कि आप भो लोग खुछ नहीं है कि अगर आप दिविका पादगुन की फैंस हो तो कमेंट करो यह कल की तो नहीं हो गया ओके थैंक्स पर इचिन आवे नाइस्ट